देखिए <clears throat> अर्थ की स्पेलिंग क्या लिख रहे हो, ए आर टी एच क्या लिख रहे हो, ये अपनी वाली अर्थ है, अच्छा मर्थ मैथ वाला अर्थ है। देखिए Earth Magnetism को समझाने के लिए इसकी कुछ कहानी सुन लीजिए, ठीक है। <clears throat> जब मैग्नेट की खोज की, क्या कैसे खोज हुई, बताया गया कि मैग्नीशिया नामक शहर था, वहाँ पर कुछ ऐसे स्टोन पाए गए जिनमें एक खास प्रॉपर्टी थी कि लोहे को अपनी ओर खींचते थे, ठीक है, और उनमें एक डायरेक्शनल प्रॉपर्टी थी, उनको जब फ्रीली सस्पेंड किया गया वो एक विशेष डायरेक्शन में रुकते थे बार बार। वो डायरेक्शन कौन सी थी? ज्योग्राफी के हिसाब से नॉर्थ साउथ, <clears throat> यानी हमको ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ का ज्ञान था उसमें। तो वो जो मैग्नेट हमने सस्पेंड किया था, जो मैग्नेट नॉर्थ डायरेक्शन में रुका, मैग्नेट की बात मैं कर रहा हूँ जो वहाँ पाया गया था मैग्नीशिया वाला, बाहर वाला, जो नॉर्थ डायरेक्शन में रुका उसको हमने कहा नॉर्थ सीकिंग पोल, मतलब नॉर्थ की खोज करने वाला पोल, नॉर्थ की तरफ जाने वाला पोल, हे मेरे नॉर्थ में आना चाहता हूँ तुम्हारे साथ पास, तो उसका नाम दे दिया नॉर्थ पोल। आपके मैग्नेट के नॉर्थ पोल को नॉर्थ नाम कब दिया गया था? जो नॉर्थ डायरेक्शन में हुआ ना, मैं अर्थ की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मैग्नीशिया वाले मैग्नेट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और जो साउथ में रुका उसको हमने नाम दे दिया साउथ पोल, ठीक है। अच्छा, यहाँ तक तो बात हो गई, अभी अर्थ मैग्नेट की बात नहीं आ रही है। फिर हमने मैग्नेटिक लाइंस ड्रॉ करना सीखा। कैसे ड्रॉ किया? हमने एक मैग्नेटिक नीडल बनाई, ठीक है, और हमने क्या किया, अपने मैग्नेट जो हमारे पास था वही मैग्नीशिया वाला, एक हमने बार मैग्नेट लिया और हमने ये उसका नॉर्थ पोल था, ये हम उसका साउथ पोल था। जब निडल बनाई तो हमने देखा उसकी जो मैग्नेटिक लाइंस थी दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ये ऐसे मैग्नेटिक लाइंस हमको मिली, ठीक है, ये लाइंस मिली ऐसे, ठीक है, इधर से निकल रही थी, इधर से निकल रही तो इधर मर्ज हो रही थी, और इसके अंदर हम जानते हैं कि ये आपस में मिल जाती हैं आकर के लाइंस, ठीक है, ये जानते हैं ना आप। अच्छा, जब हम अपने निडल को दूर ले जा रहे थे तो एक जगह ऐसी आई जहां पर निडल न्यूट्रल हो गई, मतलब वो किसी तरफ घूम नहीं रही थी। हमारा मैग्नेट अभी भी था, वो थोड़ा सा हमारे मैग्नेट से दूर गई और वो हमारी बात नहीं मान रही, इस मैग्नेट के हिसाब से वो टर्न नहीं हो रही थी। उसको हमने कहा न्यूट्रल पॉइंट। क्या कहा? न्यूट्रल पॉइंट। और जब थोड़ा और दूर ले गए तो हमने देखा ये नॉर्थ साउथ में जाके ठहरना शुरू कर दिया, इस मैग्नेट की बात माननी बंद कर दी। तो मतलब तो कुछ अजीब अजीब लगा कि भाई यार न्यूट्रल पॉइंट कब मिलेगा, अगर ये force magnetic lines of forces यहाँ पर हैं और यहाँ न्यूट्रल पॉइंट है, यानी कि वैसी ही कोई लाइंस अपोजिट उसको डिफेंड कर रही हैं, उसको कैंसिल कर रही हैं, तो कुछ कुछ लगा कि कोई तो है जो हमारे मैग्नेट लाइंस को कट कर रहा है, ठीक है। और बाद में ये नॉर्थ साउथ में जाके ठहर गई, तो ये दिमाग लगाया कि लफड़ा क्या है, तब समझ में आया अच्छा तो यानी अर्थ भी एक मैग्नेट तरह बिहेव करती है। तो यहाँ से हमने सीखा कि अर्थ मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। तो ये अर्थ मैग्नेट का एक दिमाग था कि भाई ऐसा सोचा गया कैसा है, ठीक है। तो अब इसकी स्टडी की जाए, तो अर्थ की स्टडी करने के लिए ड्रिल मशीन करके अंदर तो घुस नहीं सकते, जितना घुस सकते उतना घुसो, अंदर तो जा नहीं सकते आप। यानी कुल मिलाकर के आज तक उसकी स्टडी चल रही है और जो जो मिलता जा रहा है वो हमको बताया जा रहा है और बाद में बता दिया जाता है कि भाई आगे भी चेंजेस उसमें हो सकते हैं, ठीक है। तो पहली बात, Earth Magnetism, वो ब्रांच जो Earth Magnetism को स्टडी करती है उसको कहा जाता है जियो मैग्नेटिज्म। तो पहले तो लिखिए Earth Magnetism, हेडिंग डालिए, फिर थोड़ा लिखिए इसमें the branch of physics, the branch of physics. तो समझ में आया दिमाग में हमारे ये अर्थ मैग्नेटिज्म का कंसेप्ट आया कहाँ से होगा। The branch of physics that deals, that deals, the branch of physics that deals with the study of earth magnetism, with the study of earth magnetism is called, is called terrestrial magnetism or geomagnetism. Terrestrial magnetism और geomagnetism. जियो बोले तो अर्थ आप जानते हैं, टेरेस्ट्रियल मैग्नेटिज्म और जियोमैग्नेटिज्म, ठीक है। अब देखो, अब दूसरा क्वेश्चन होता है कि भाई इसका ओरिजिन क्या होगा, origin of earth magnetism, earth magnetism कि भाई ये इसका ओरिजिन क्या है, कहाँ से आप समझ गए कि वहाँ मैग्नेटिक फील्ड होता है, ठीक है। कंपास निडल डिफ्लेक्ट हो रही थी, हम समझ रहे थे डिफ्लेक्ट हो रही है, यानी कि अर्थ में मैग्नेटिक फील्ड तो है, क्यों वाजपेयी जी, लेकिन उसका ओरिजिन क्या है उसके लिए अलग-अलग साइंटिस्ट ने अलग-अलग बताया। सन 1600 में, पहली बात तो सन 1600 में विलियम गिलबर्ट साहब, William Gilbert, G I L क्या है, G I L B R T, Gilbert, गिलबर्ट साहब ने अपनी एक बुक लिखी थी, डी मैग्नेटी, डी मैग्नेट करके लिखा था बुक, सन 1600 में। इसका मतलब सा समझ लीजिएगा, हमारे सनातन धर्म में हमारे बुजुर्गों को, हमारे ऋषि मुनियों को अर्थ मैग्नेट के बारे में पहले से ही जानकारी थी। हजारों साल पहले की मैं बात कर रही तो 1600 की बात कर लेकिन पढ़ाया जा रहा तो मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि पहले से कहते थे भैया इधर सर करके मत लेटना। वो अर्थ मैं नहीं कहा, वो उनको मालूम था कि ये मैग्नेटिक लाइंस आपके दिमाग को अफेक्ट करती है, उनको मालूम था जो भी है, मतलब उनको उसकी जानकारी थी। लेकिन अब वो हम नहीं लिख सकते, विलियम गिलबर्ट से शुरू करते हैं। विलियम गिलबर्ट का नाम सुना होगा आपने, कहीं और भी नाम इनका आया है, विलियम गिलबर्ट का कहीं और नाम आया है। ये महारानी एलिजाबेथ के पर्सनल डॉक्टर भी थे, साइंटिस्ट भी थे, और जो आपका फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी थी, फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी, थेल साहब ने बताया था कि अगर कोई बॉडी को ऐसे कोई प्लास्टिक का लेकर के अपने सर में ऐसे रगड़िए, अब जिसके बाल हैं वो जानता होगा, ऐसे रगड़िए, जब हमारे थे तो हम भी रगड़ रगड़ते ऐसा होता था, तो छोटे छोटे पार्टिकल्स वो अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेता। किसने कहा था? थेल साहब ने। अब थेल्स ने कहा, लोगों से बताया होगा, लोगों ने कहा ठीक है, तो मान लिया, रगड़ा और पार्टिकल अट्रैक्ट कर लिया, तो क्या करें? <laughs> हाँ, अब क्या करें, ठीक है लीजिए अट्रैक्ट हो गया, अब क्या करें? बोले ठीक है पहुँच दो इसको, हाँ फिर रगड़ो। लेकिन उसकी बात को सबसे पहले देखा किसने था? विलियम गिलबर्ट साहब ने। तो विलियम गिलबर्ट साहब ने बताया कि ऐसा है कि अर्थ के अंदर एक बहुत बड़ा मैग्नेट रखा हुआ है। क्या पहुंच गए होंगे वो अर्थ के अंदर घुस गए होंगे, ऐसा सोचा। एक बहुत बड़ा अर्थ के अंदर, ये अर्थ है और इसके अंदर एक बहुत बड़ा एक मैग्नेट रखा हुआ है, ठीक है, और इसमें एक नॉर्थ पोल है, एक नॉर्थ पोल है और एक साउथ पोल है, ठीक है। ये पहला कॉन्सेप्ट था और इसी से मैग्नेटिक लाइंस निकल रही हैं। ये अर्थ मैग्नेट की बात हो रही है। अभी हम ये कौन सा मैग्नेट ले रहे थे? हम हमारा जो अपने उस इलाके में पाया गया था या हमने जो आर्टिफिशियली बनाया अर्थ मैग्नेटिक में। लेकिन जब अर्थ के बारे में हम ज़्यादा जानकारी करने करना शुरू किए तो देखा अर्थ के अंदर तो जो आपका लिक्विड स्टेट, मॉल्टन स्टेट में सब होते हैं जितने भी मेटल्स हैं, ठीक है, और दूसरी बात उसके अंदर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है। और मैडम क्यूरी नहीं, पियरे क्यूरी, और अच्छा केवल क्यूरी बोले और मैडम के चक्कर में एक्चुअली ज़्यादा नाम मैडम का ही आता है क्योंकि मैडम बहुत बड़े बड़े काम किए थे तो मैडम क्यूरी का ही नाम आता है। तो क्यूरी ने यह भी कहा था कि भाई एक टेम्परेचर से ज़्यादा टेम्परेचर कर दोगे तो मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो जाएगा, तो ये संभव नहीं है इसके अंदर एक मैग्नेट रखा हो। तो गिलबर्ट का नियम गड़बड़, फेल। फिर एक ब्लैकेट साहब थे, उनका कहना था कि अर्थ जब रोटेट होती है, अर्थ रोटेट होती है तो अर्थ के अंदर मेटल्स हैं मेटल्स मॉल्टन, मॉल्टन कहते हैं ना केमिस्ट्री में, क्या उसको लैंग्वेज यूज करते हैं, जो पिघली हुई अवस्था में क्या कहते हैं? हाँ नहीं, हमको केमिस्ट्री नहीं आती ना, तो वो मॉल्टन स्टेट में है। अब सिंपल सी बात है, अगर आयरन उस स्टेट में है तो आयरन में एटम्स होते हैं, एटम बोले तो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स रोटेट करेंगे, तो रोटेट करेंगे तो एक करंट लूप बनाएंगे, और करंट लूप बनाएंगे तो वो करंट लूप की वजह से एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा, जो कि काफ़ी हद तक अभी तक एक्सेप्टेड है। और प्रैक्टिकली भी समझ लीजिए, अब प्रैक्टिकल समझिएगा, अर्थ किधर से किधर घूमती है, वेस्ट टू ईस्ट घूमती है। अब देखो ये वेस्ट ये ईस्ट मैं मान लेता हूँ, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ मान लेता हूँ, वेस्ट टू ईस्ट घूमती है। अब वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है, समझिएगा, वेस्ट टू ईस्ट कौन घूम रहे हैं, इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं। भाई इलेक्ट्रॉन जब, जब अर्थ घूमेगी तो इलेक्ट्रॉन का हम अपोजिट घूमेंगे, वो तो अर्थ के साथ ही घूमेंगे ना। इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहे हैं, और इलेक्ट्रॉन अगर ऐसे घूम रहे हैं तो करंट कैसे फ्लो हो रही है, उल्टी डायरेक्शन में, ठीक है। तो अगर ईस्ट टू वेस्ट करंट ऐसे फ्लो कराओगे तो अंगूठा किधर जा रहा है, और नॉर्थ डायरेक्शन में ना, और मैग्नेटिक फील्ड भी किधर से निकलता है अर्थ का। तो ये बात एक्सेप्ट हुई कि नहीं हुई? नहीं हुई। तो यानी कि ये कंसेप्ट हुआ कि हमारे जो अर्थ के अंदर, जो अर्थ का जो कोर, कोर है अंदर का, वो बहुत वहाँ गर्मी है, और वहाँ जो मेटल्स हैं वो मॉल्टन स्टेट में है, और उसके इलेक्ट्रॉन्स जो है रोटेट कर रहे हैं, ठीक है, उससे एक करंट लूप बन रहा है, और करंट लूप की वजह से ही ये मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है, ठीक है। एक्चुअली में एक और इसी में कॉन्सेप्ट जोड़ दीजिए कि भाई बहुत मॉल्टन स्टेट में है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो उसके इलेक्ट्रॉन छिटक के बाहर चले गए। भाई ये कंसेप्ट, इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन तो एटम के अंदर होंगे ना, तो एटम के अंदर जितने इलेक्ट्रॉन उतने ही वो तो न्यूट्रल होता है ना एटम, तो जब बहुत गर्म होगा तो उसके इलेक्ट्रॉन छिटक के तो चार्ज हो जाएगा, तो चार्ज घूम रहा है ना एक तरीके से, तो चार्ज घूम रहा है तो एक करंट बन रहा है, और करंट की वजह से उसमें एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है। तो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड जो हम लेते हैं नॉर्थ टू साउथ, ठीक है, तो वो इस कंसेप्ट को एक्सेप्ट कर रही नहीं कर रही, एडमिट कर रही ना, तो यानी ये तो मालूम हो गया कि Earth Magnetism इसी की वजह से है। हम उसका एक्सपेरिमेंट कर भी रहे हैं, हम एक आर्टिफिशियल मैग एक अर्थ बना करके कुछ मॉल्टन स्टेट में करके पूरा उसका एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, लेकिन अभी उसका रिजल्ट कब आएगा पता नहीं, क्योंकि भाई अर्थ को हूबहू बनाना वो संभव नहीं है ना। आप अगर छोटी सी भी बनाओगे अगर अर्थ, ठीक है, अब छोटी तो इतनी छोटी नहीं, मतलब बहुत बड़े किलोमीटर बनाओगे पहली बात तो, फिर उसके अंदर वैसी सिचुएशन होनी चाहिए कि थोड़ा सा वो एंगल पे घूम झुकी हुई होनी चाहिए, उतना ही रोटेशन होना चाहिए, उसके केमिकल उसी उसी स्टेज में होने चाहिए कि कहाँ पर कौन सी चीज़ पाई जाती है, उसी डायरेक्शन में भाई उसका एक सेंटर लो, फिर सेंटर से जिस एरिया में, जिस हाइट में, जिस डेप्थ में आपका आयरन कोर है, आयरन भरिए, ऐसे भरिए, फिर उसको घुमाइए, फिर देखिए, तो उसका एक्सपेरिमेंट फिलहाल जारी है, लेकिन फिलहाल ये थ्योरी एक्सेप्टेड है। तीसरी थ्योरी, तीसरी थ्योरी गिवन था एक बुलर्ड साहब थे यूके के और एक यूएसएस के थे।
और भी थ्योरी है। एक थ्योरी यह है कि भाई जो अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है उसमें कॉस्मिक रेज आया करती हैं, ठीक है, तो वो रेज आने से एटमॉस्फेयर आयनाइज हो जाता है। तो एटमॉस्फेयर में क्या है, आयंस है। एटमॉस्फेयर में क्या है, आयंस है। अब जब अर्थ घूमती है तो उसका एटमॉस्फेयर उसके साथ घूमता है कि नहीं घूमता है? नहीं घूमता है। एक लोगों ने कहा नहीं घूमता है। अगर एटमॉस्फेयर ना घूम रहा होता ना तो एक दिक्कत होती है, एसी का भी रिमोट साथ में रखना पड़ता, रजाई भी साथ में रखनी पड़ती, क्योंकि आप आराम से लेटे, अर्थ राजस्थान इलाके से होते हुए अमेरिका वाले इलाके में घुस गई, एकदम से टेम्परेचर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ओह, एकदम से सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, ओह, दिक्कत है, एटमॉस्फेयर, भाई एटमॉस्फेयर घूम नहीं रहा और अर्थ केवल घूम रही है, तो कभी वो गर्म एटमॉस्फेयर में एंट्री करेगी, कभी तो दिक्कत हो जाएगी ना। तो यानी कि एटमॉस्फेयर भी घूम रहा है, तो यानी कि एटमॉस्फेयर में क्या है, आयंस, तो आयंस घूम रहे हैं, तो आयंस घूम रहे हैं मतलब एक करंट लूप बन रहा है और उस करंट लूप के कारण मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है। ये थ्योरी भी कुछ हद तक एक्सेप्टेड है। तो समझ में आया अर्थ मैग्नेटिक में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ये तो चीज़ें कुछ हैं। अब कुछ अर्थ मैग्नेटिक मैग्नेटिज्म को समझाने के लिए कुछ टर्मिनोलॉजी होनी चाहिए, तो उन टर्मिनोलॉजी के बारे में बात कर लेते हैं। ये जो हमने थ्योरी बताई है, केवल आपको थ्योरी याद नहीं करनी है, थोड़ा सा समझना है, ठीक है। ये पूछा नहीं जाता है, लेकिन अगर शॉर्ट में पूछ भी लिया गया कि कौन सी थ्योरी इसमें है और हल्का सा एक एक ऑप्शन दे दिया गया, तो दिमाग में होना चाहिए कि ऑप्शन इसमें कौन सा सही है, ठीक है। आगे देखिए, देखिए GeographicAxis क्या होती है। ज्योग्राफी तो पढ़ी होगी आपने, तो देखिए ध्यान से, ये हमारी अर्थ है। अब चपटी नहीं बनाएंगे फिलहाल, गोल ही बनाएंगे, और जितना गोल हम बना पाते हैं बना पाते हैं। ये आपका क्या है, नॉर्थ, ज्योग्राफिकल नॉर्थ, एनजी बना देते हैं, ज्योग्राफिकल नॉर्थ है। अब वो मैग्नेटिक नॉर्थ क्या हो, बात की बात है। ये है ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ये है ज्योग्राफिकल साउथ। तो ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ को मिलाने वाली जो लाइन होती है उसको हम क्या कहेंगे, GeographicAxis. तो डेफिनेशन लिखिए, the straight line, the straight line, तो उसको जरा थोड़ा सा थोड़ा उधर कर दो, the straight line passing through the passing through the geographical north, geographical north and geographical geographical north pole and geographical south pole, geographical north pole and geographical south pole is called its geographical axis, is called is its geographic axis. इसको geographic axis कहते हैं।
और एक तरीके से यही आपकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है। It is the axis of rotation, it is the axis of rotation of earth. अगर हम इसको थोड़ा अभी बढ़ाएंगे नहीं, क्या जरूरत है, हमको रोटेशन से मतलब नहीं है। It is the axis of rotation of earth, ठीक है। ये डायग्राम बना लीजिएगा और ये लीजिएगा geographic axis, ठीक है, नोट करिए। देखिए geographic equator क्या होता है, हम बचपन से इक्वेटर पढ़ते आ रहे हैं। क्या होता है इक्वेटर? इक्वेटर क्या होता है? मतलब जो हम इक्वेटर, जो हम इक्वेटर पढ़ते आ रहे हैं वो ज्योग्राफी की पढ़ते आ रहे हैं, तो हमने अभी मैग्नेट वाली बात ही नहीं की है। तो इक्वेटर क्या होता है जरा समझिएगा, आप प्रैक्टिकली समझिएगा। आप अर्थ के सेंटर पे खड़े हो जाइए। अर्थ वो एक सेब है, जहाँ सेब का बीज होता है ना, वो सेंटर हो गया जाकर के, वहाँ पे खड़े हो जाइए और आप अपना सर कर लिए नॉर्थ और पैर कर लीजिए साउथ, ऐसे ऐसे खड़े हैं आप, ठीक है। और ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में अपने हाथ को ऐसे फैलाइए, फैला दिया, और आप ऐसे उसको काट दीजिए ऐसे बीच से, ठीक है, ऐसे काट दीजिए, सेब कट गया और सेब को खोल दीजिए। तो जो आप ये लाइन काट रहे हो ना, ये जो स-, ये जो सरफेस बना है, इसके आप परपेंडिकुलर हो ना, आप पैरेलल हो इसके, तुम्हारा दिमाग खराब है तो यार ऐसे काटा कि किसके पैरेलल है? हमने क्या बोला, हमने हाथ बोला, आप खड़े हुए हो, आप ही हो ये, आप खड़े हुए हो ना, तो आप ये हो ना, यानी आप किधर हो, geographical axis, और ये जो काटा है ये, ये आपका इक्वेटर है, ठीक है। तो यानी कि एक सबसे बड़ा सर्कल, भाई सर्कल तो देखिए समझिएगा, आप इसको ऐसे भी काट सकते हैं, ये बिल्कुल सेंटर से हमने पास करा, देखो आप इसको ऐसे भी काट सकते हैं कि जैसे आप ऐसे खड़े हैं, ये आपका हाथ इस तरफ है जीरो डिग्री पे, आप एक डिग्री ऊपर बढ़ाइए, ऐसे काट दीजिएगा, एक डिग्री ऐसे घुमाइए, फिर दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, इसको क्या कहते हैं, एक था लैटिट्यूड, एक था एल्टीट्यूड, ये क्या है, ये क्या चीज़ है, ठीक है। तो एक डिग्री लैटिट्यूड पे भी आप ऐसे काट सकते हैं, ये भी एक सर्कल बनेगा, नहीं बनेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने ऐसे हाथ किया और इसको ऐसे काट दिया, ऐसे एक सर्कल खींच दिया, तो ये सबसे बड़ा सर्कल यही बनेगा ना। अगर आपने एक डिग्री पे ऐसे खींचा होता तो एक सर्कल ये बनता, तो सबसे बड़ा सर्कल यही होगा ना। और एक्सिस पर क्या है ये, कौन से एक्सिस? तो जो सबसे बड़ा सर्कल जो Geographical axis पर परपेंडिकुलर होता है उसको हम क्या कहते हैं, magnetic equator. जो Geographical equator, इक्वेटर भी दो हैं यहां पर, ये है geographic equator, geographic equator, geographic equator. तो डेफिनेशन लिखिए geographic equator की, it is the great circle या greatest circle on the earth, it is the greatest circle on the earth, बहुत ध्यान से समझिएगा, टफ नहीं है लेकिन थोड़ा टर्मिनोलॉजी इसकी अजीब है। The greatest circle on the earth perpendicular to the geographic axis, perpendicular to the geographic axis. तो इट इज हमने बोल दिया ना, तो, तो डेफिनेशन हो गई इट का, उसमें हो गया ना कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। तो ये हो गया आपका GeographicEquator. समझ में आ गया। देखिए नेक्स्ट लिखिए MagneticAxis. हम जब मैग्नेट को, देखिए ध्यान से, हम जब मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड कर रहे थे तो मैग्नेट किस डायरेक्शन में रुक रहा था? नॉर्थ डायरेक्शन में। अब जरा समझने की कोशिश करिए, हमने कहा अब देख ही लेते हैं ये कहाँ तक जाता है। तो हमने क्या किया, वाजपेयी जी को कहा तू स्कूटर में बैठो पीछे, और हमने स्टार्ट किया। अच्छा बाइक, अब तो हम बाइक ले लिए हैं, बाइक में बैठो पीछे, और इन्होंने क्या किया, मैग्नेट को ऐसे पकड़ लिया और हम चल दिए जिधर मैग्नेट का ये नॉर्थ जा रहा था। हम किधर जा रहे हैं वैसे? हम नॉर्थ पोल की तरफ जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? इधर ही जा रहे हैं ना, जिधर ये गया उधर ही हम बाइक चलाना शुरू कर दिए। बात जी ऐसे किए हैं जैसे हमको दिखाई पड़े, पता तो हम बाबा पीछे घूमे की दिक्कत होगी, तो हम चलते चले गए। जरा आप समझ लीजिए कि अर्थ कैसी है, ग्लोब, आपका ग्लोब पे जा रहे हो ना, तो हम गए गए ऐसे जा रहे हैं ना, ये, ये ऐसे जा रहे हैं हम ग्लोब पे, तो हम जान रहे थे कि ये कहाँ जाएगा, ये घूम घूम गई, घूम के नॉर्थ पोल के अंदर जा रही थी। अरे भाई प्रैक्टिकली ये ग्लोब है, अब ग्लोब तो हमारे पास है नहीं, ये ग्लोब है, ये नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है, तो हम ये इसको लेके गए, हॉरिजॉन्टल थी, धीरे धीरे घूमना शुरू किया इसने, और घूम के नॉर्थ पोल इसके अंदर घुस गया, अंदर जा रहा था ना, हमको अंदर ले जा रहा था, क्योंकि इसको अट्रैक्ट जो कर रहा था वो है कहाँ, अंदर है ना, नहीं समझे। तो हम ये समझ रहे थे कि हमको ये कहाँ ले जाएगा, यहाँ ले जाएगा, लेकिन इसने वहाँ ले जाने से मना कर दिया, ये हमको यहाँ लाके पटक दिया, यहाँ पर लाके पटक दिया। यानी हमारा जो ना मैग्नेट का नॉर्थ पोल है, जो दूर से दिख रहा था अर्थ के नॉर्थ में जा रहा है, वो नॉर्थ में नहीं गया, वहाँ से डिक्लाइन कर गया, वहाँ से मना कर दिया उसने, और वो जाके कहीं और रुक गया। तो अब सिंपल सी बात, अगर यहाँ नॉर्थ बनेगा तो इसी के बिल्कुल अपोजिट यहाँ साउथ बनेगा। भाई साउथ इधर जाएगा ना कि साउथ टेढ़ा हो जाएगा, नॉर्थ ऐसा जाएगा, साउथ ऐसा टेढ़ा हो जाएगा जाकर के, अब तो सीधे रहेगा ना। तो आपका नॉर्थ पोल, आपका नॉर्थ मतलब मैग्नेट का नॉर्थ, क्योंकि मैग्नेट के नॉर्थ का नाम आपने किस आधार पे रखा था, डायरेक्शन के आधार पे, क्योंकि नॉर्थ डायरेक्शन में जो ठहरा उसको आपने नॉर्थ माना है ना। तो ये आपका मैग्नेटिक नॉर्थ हो गया और ये मैग्नेटिक साउथ हो गया। नहीं, नहीं समझ में आया? यानी कि कुल मिलाकर के जो मैग्नेट हमारा गया था ना ग्लोब पे, हम ये मान के चले थे कि जहां पर साउथ का सेंटर है, जो वो ग्लोब का जहां पर वो नहीं, जहां से वो लगा होता है ना, जिसे घूमता है ग्लोब, वही तो नॉर्थ होता है। तो ये जाके नॉर्थ के ऊपर अंदर अंदर एंट्री करेगा, तब ड्रिल मशीन से घुसेड़ देते इसको अंदर, लेकिन वो वहाँ नहीं गया, उसे दूर जाके यहाँ करीब 2000 किलोमीटर दूर था ये। ये कितनी दूरी थी? तकरीबन 2000 किलोमीटर थी, ठीक है। तो यहाँ पे हमको ले गया। तो हमने कहा इसका मतलब अर्थ का अर्थ मैग्नेट कि ये क्यों गया था वहां पर, अर्थ मैग्नेट ने उसको अट्रैक्ट किया होगा ना, ये वहां क्यों गया, अर्थ मैग्नेट ने अट्रैक्ट किया ना, तो इसका मतलब ये जो अर्थ मैग्नेट का पोल इधर रहा होगा यहाँ पर ना, तो यानी कि अगर हम, आप बनाइएगा नहीं, अगर हम अर्थ मैग्नेट की बात करें तो अर्थ मैग्नेट ऐसे यहाँ कहीं रहा होगा, क्यों, तभी तो हमारा मैग्नेट यहाँ पहुंचा है। अब बताओ अर्थ मैग्नेट का अर्थ के नॉर्थ डायरेक्शन में कौन सा पोल होगा, साउथ पोल होगा। अर्थ का साउथ पोल इधर रहा होगा और अर्थ का नॉर्थ पोल इधर रहा होगा, ठीक है। तभी हमारा मैग्नेट यहाँ जाके, हम जब यहाँ गया तो हम झुके हैं, अरे अच्छा इसीलिए तुम भाग रहे थे, यहाँ तुमको साउथ पोल खींच के ले आया है। तो इसको कहते हैं हम MagneticAxis. समझ में आई बात? तो लिख लीजिए magnetic axis, magnetic axis definition बिल्कुल वही है। क्या होगी, the straight line, the straight line passing through the, the straight line passing through the magnetic north to the magnetic south, magnetic north to the magnetic south pole of the earth, magnetic north and magnetic south pole of the earth is called magnetic axis, is called magnetic axis. समझ में बात आई नहीं आई? तो ये आपकी है MagneticAxis, MagneticAxis, ठीक है। अब देखो ध्यान से, तो एक्चुअली में MagneticAxis जो है ना, मतलब मैग्नेट ने नॉर्थ डायरेक्शन से जाके मना कर दिया और कुछ दूसरे एंगल पे जाके रुका, उसी को मैंने कहा एंगल ऑफ डिक्लिनाइजेशन, डिक्लिनेशन। इसके बारे में बाद में बात करेंगे। डिक्लाइन कर गया, मना कर दिया उसने, हम इधर नहीं जाएंगे उधर जाएंगे, ठीक है। अब जरा समझिएगा, अब हम इस एक्सिस के अलांग खड़े हो गए, इधर देखिए ऐसे खड़े हो गए और अर्थ को ऐसे काटा, तो ये आपका जो सर्कल है ये भी तो घूम जाएगा, ठीक है भाई। ये, ये आप अगर लाइन ऐसे ये सर्कल खींचोगे तो ये भी तो एक इक्वेटर बनेगा, तो ये इक्वेटर क्या होगा, MagneticEquator होगा, जो magnetic axis के परपेंडिकुलर होगा, तो इसको कहते हैं MagneticEquator. समझ में बात आ रही है? क्योंकि टर्मिनोलॉजी नई है, इक्वेटर, हम हर एक वर्ड समझाने की कोशिश करेंगे, कहीं लफड़ा हो तो याद कर लो। तो MagneticEquator की डेफिनेशन बिल्कुल सेम जो आपकी GeographicEquator था वही उसी का होगा। वो एक्सिस, वो perpendicular to the geographic axis था और ये परपेंडिकुलर टू द, तो लिखिएगा इट इज द हेडिंग लिखिए MagneticEquator. अगला है MagneticEquator, MagneticEquator. तो लिखिए it is the great circle या ग्रेटेस्ट सर्किल लिख दो। अब ग्रेट में दो वर्ड आ जाते हैं, महान। It is the great circle, Perpendicular to the magnetic axis, perpendicular to the magnetic axis, magnetic axis, magnetic axis, ठीक है। देखिए ये जो आपका मैग्नेटिक नॉर्थ है ना, वो नॉर्थ कनाडा में है, ये जो पोल है, और ये अंटार्कटिका में है, जो साउथ पोल है ये अंटार्कटिका में है, ठीक है। अब वो तो जीके का हो गया, लेकिन आपकी भी जानकारी के लिए होना चाहिए, ठीक है। अब देखो ध्यान से, जो एरोप्लेन चलते हैं, एरोप्लेन चलते हैं वो चूंकि आपके निडल के सहारे चलते हैं, और आपका शहर जो बताया जाता है वो ज्योग्राफी के हिसाब से बताया जाता है। आपका जो शहर बताया जाता है वो ज्योग्राफी के हिसाब से बताया जाता है। एक मिनट यार, निडल तो मैग्नेटिक ही होगी ना। तो आप देखिए ध्यान से, निडल इधर जा रही है ना, <coughs> अब आप देखो ध्यान से, निडल आपकी माले इधर जा रही है इस डायरेक्शन में, और आपका शहर यहाँ पर है, यहाँ कहीं है, है ना। तो निडल इधर जाएगी नहीं, तो हम बता देते हैं उसको, पायलट को, कि ये जो एंगल ऑफ डिक्लिनेशन है वो पाँच डिग्री टुवर्ड्स नॉर्थ है, पाँच डिग्री टुवर्ड्स नॉर्थ है, ये हम बता देते हैं उसको, ठीक है। तो जो निडल उसको दिखाएगी वो अपने प्लेन को पाँच डिग्री नॉर्थ करके जाएगा। निडल उधर ही जाएगी, इधर निडल किधर जाएगी, इधर जाएगी, वो पाँच डिग्री नॉर्थ घुमा देगा अपने प्लेन को, उधर ही जाएगा, हमेशा पाँच डिग्री जाएगा। समझ में बात नहीं आई। जैसे हमारा शहर यहाँ है और हमने कहा ये यहाँ से फोर्टी फाइव डिग्री है, ठीक है, तो वो निडल तो इधर ही इंडिकेट करेगी ना, तो वो वहाँ से फोर्टी फाइव बनाते हुए ईस्ट नॉर्थ डायरेक्शन में ऐसे ईस्ट तरफ घूम जाएगा, तो वो उस शहर पहुंच जाएगा। क्योंकि शहर की जो लोकेशन बताई जाती है वो अकॉर्डिंग टू ज्योग्राफी होती है, और जो निडल है जिसकी वो हेल्प ले रहा है वो अकॉर्डिंग टू मैग्नेटिक है, तो दोनों में चेंज है ना, इसलिए उसको पहले से बता दिया जाता है, ठीक है। ये जो आपका दोनों मैग्नेटिक नॉर्थ और ज्योग्राफिकल जो लाइन है इनके बीच को कहते हैं एंगल ऑफ डेक्लिनेशन। अभी बाद में बात करेंगे एंगल ऑफ डेक्लिनेशन। इसकी वैल्यू कहीं कहीं ट्वेंटी डिग्री लिखी है, N C E R T eleven point three लिखी है। ये वैल्यू पक्की नहीं है, ये चेंज होती रहती है। ऐसा बताया जाता है कि ये चेंज होती रहेगी, हो हो करके एक स्थिति आए ऐसी आएगी कि साउथ पहुंच जाएगा नॉर्थ में, नॉर्थ पहुंच जाएगा साउथ में, ये चेंज हो जाएगा बिल्कुल, ऐसी स्थिति आएगी। ऐसा एस सी वर्मा साहब ने भी एक बार बोला था कहीं पर, मैं सुना था, तो ऐसा होगा। लेकिन अभी ये नहीं होगा कि बोर्ड एग्जाम देने के हो गया, अरे दादा बोले आपने जो इलेवन पॉइंट थ्री लिखाया था हम लिख करके वहाँ तो फिफ्टीन डिग्री था, अभी नहीं चेंज होगा, दसियों हज़ार साल में चेंज होगा, चिंता मत करो, बोर्ड एग्जाम तक इतना ही रहेगा। समझ में आया? तो अब नोट करें इसको, लिखिए GeographicMeridian क्या होता है, लिखिए GeographicMeridian, पहले लिखिए नहीं पहले समझिएगा। देखो ध्यान से, हमने क्या किया, एक प्लेन खींचा अर्थ पे, ये है अर्थ, ये है अर्थ, ये गोल बन जा, गोल बन जा, गोल बन जा, हाँ गोल बन जाता है, उसमें बन जाती है जो वाले चाक वाले बोर्ड होते हैं। तो कुछ नहीं, थोड़ा दूर खड़े हो जाओ और ऐसे खींच दीजिए आप, मतलब हाथ आगे मत ले जाओ, अब यहाँ जगह भी नहीं रहती ना। और देखो ये है मैग्नेटिक नॉर्थ, और सॉरी ये है ज्योग्राफिकल साउथ, ठीक है। और ये कोई भी शहर आप यहाँ ले लिया, मान लिया आपका शहर यहाँ कहीं है, अब ये नहीं कहना अर्थ के बाहर है, <laughs> कहीं भी आप ले लिए, ठीक है। और आप एक ऐसा प्लेन खींचो जो ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ और आपके शहर को इंक्लूड करता हो, एक प्लेन खींच दीजिएगा, उसको हम क्या कहेंगे, GeographicMeridian. तो उसी तरीके से समझिएगा, ये है साउथ, ये है नॉर्थ, और यहाँ है आपका कहीं शहर, ठीक है, यहाँ कहीं आपका शहर है। अब वो तो ऐसा बनाया है तो प्लेन दिखाई पड़ेगा ना, ऐसा थोड़ी दिखाई पड़ेगा आपका शहर, ठीक है। तो आप अगर एक ऐसा प्लेन खींच दीजिए ऐसे, या आपके शहर को, अब तो हो गया ना शहर आपका, आ गया ना प्लेन पे, हाँ थोड़ा सा अब आप कहेंगे अर्थ से पास नहीं कराए तो हम पास कराए दे रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है पास कराएं, वो तो समझाने के लिए कहा गया है। तो अगर हम एक ऐसा प्लेन खींचें जो आपके शहर को इंक्लूड करता हो प्लेन, और ज्योग्राफिकल, भाई कोई भी तीन पॉइंट को मिला करके एक प्लेन खींचा जा सकता है, किसी भी तीन पॉइंट को मिला के एक प्लेन खींचा जा सकता है, उसमें आपका शहर है, नॉर्थ ज्योग्राफिकल है, साउथ ज्योग्राफिकल है, तीन पॉइंट हो गए। अब तीन को तीनों मिला के आप प्लेन खींच दो कोई, ठीक है। तो अगर हम ये ज्योग्राफिकल नॉर्थ या ज्योग्राफिकल साउथ, अरे बाहर थोड़ा बड़ा बनेगा ना तो वो छोटा बन जाएगा। तो अगर ऐसा आप प्लेन खींचते हैं तो ये प्लेन क्या कहलाता है, इसको कहते हैं GeographicMeridian. ऐसे लिखते हैं जीएम, ये गुड मॉर्निंग नहीं है क्योंकि आजकल व्हाट्सएप वाले बहुत जीएम मतलब गुड मॉर्निंग। लिखिएगा कहानी, at any point on the earth surface, at any point यानी जो जिस शहर के बारे में बात कर रहे हैं, at any point on the earth surface, at any point on the earth surface the plane passing through geographical poles. तब ज्योग्राफिकल पोल कह दिया तो समझ में आ गया ना कि हम क्या कह रहे हैं, geographical north and geographical south, geographical poles and that point, and that point is called geographical meridian, is called geographical meridian. ये नॉर्थ ज्योग्राफिकल है, ये साउथ ज्योग्राफिकल है, और ये कोई शहर है आपका, कोई पॉइंट है। तो एक ऐसा प्लेन जिसमें वो प्लेस हो, जिस प्लेस को आप ले रहे हो, और ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ये पोल्स हो, उस प्लेन को हम क्या कहते हैं, GeographicMeridian कहते हैं। समझ में आई बात? दूसरी तरीके समझिएगा, इधर देखिए, आप तरबूज ले आए, तरबूज ले आओ, ले आए, और उस इधर देखिए, और उस तरबूज में एक ये और एक ये दो कट लगा दो, ठीक है, और एक शहर आप ऐसे ले लो, इसको ऐसे काटो कि ये ऐसे फांकी है, ऐसे निकला है बाल अलग से, ऐसे फांकी निकला है इसको, मतलब कैसे भी काटो आप, ये तीन पॉइंट वहां पर उस उसमें होनी चाहिए। तो एक, एक, एक स्लाइस टाइप की उसमें बनेगी, वो आपकी GeographicMeridian होगी। अब तरबूज मेरिडियन हो जाएगी वो अलग बात है, इसको कहते हैं GeographicMeridian. नेक्स्ट लिखिए magnetic meridian, magnetic meridian, magnetic meridian.
तीन पॉइंट लेके बनाना है।
एक प्लेन बनाना है और प्लेन बनाने के लिए कितने पॉइंट चाहिए ना, आप देखिए, आप, आप पेंटागन बना दीजिए, आपको उसमें तीन पॉइंट होने चाहिए, एक, एक आपका शहर और एक नॉर्थ पोल, एक साउथ पोल। हमने वही पोल्स बोल दिया, तो तीन पॉइंट, वही हमने कहा प्लेन बनाने के लिए मिनिमम तीन पॉइंट होने चाहिए, तो वो पॉइंट हो गए। मतलब बना तो हम ये वाला साइज रहे हैं, ठीक है, तो, तो चार पॉइंट दिख रहे हैं आपको, ठीक है। MagneticMeridian क्या होगा, आपका शहर, मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ, उसको बनाएंगे तो हो जाएगा MagneticMeridian. डेफिनेशन लिख लीजिएगा, magnetic meridian at any point on the earth surface, at any point on the earth surface the plane passing through the magnetic poles. अब जब मैग्नेटिक पोल्स बोल दिया तो समझ में आ गया ना, magnetic poles and that point, the जिस शहर के बारे में बात आप कर रहे हो, magnetic poles and that point is called magnetic meridian, is called magnetic meridian. अब जरा समझिएगा, ये अर्थ, इधर देखिए, ये अर्थ और ये आपका मैग्नेटिक पोल्स होता है ना, और ये वही शहर वही है आपका, देखिए शहर वही है, आप उसी शहर में है, लेकिन अब आप कैसे मिलाएंगे इसको, ऐसे मिला दिया। ये आपका नॉर्थ मैग्नेटिक है, ये साउथ मैग्नेटिक है, अर्थ मैग्नेटिक वाला नहीं। जो आपको नॉर्थ तरफ ले गया वो कौन था, वो वो वाला मैग्नेट था जो वाजपेयी जी हमारे इस बाइक में लिए पीछे बैठे थे ना। तो हम तो ये जानेंगे ना नॉर्थ पोल है, क्यों नॉर्थ सीकिंग पोल, नॉर्थ कौन सा, ये वाला नॉर्थ हम समझ समझेंगे, लेकिन हमारा मैग्नेट अगर वहीं ले जाता तो शायद हम उसको नॉर्थ मैग्नेट ना कहते, हम कहते वही नॉर्थ पोल है, वही नॉर्थ मैग्नेट है। हमको कहीं और ले गया वो, तो हमको नाम उसका चेंज करना पड़ा। तो ये आपका हो गया क्या, MagneticMeridian. मम्मी नहीं लिखा है, आप पूरा लिखिएगा, एम एम, पता चला गड़बड़ हो गया। ये दोनों प्लेन्स थोड़ा टिल्टेड हैं आपस में, ये दोनों प्लेन थोड़ा सा टिल्टेड है ना, तो इनके बीच एंगल को हम कहेंगे एंगल ऑफ डेक्लिनेशन। इसके बारे में बात बात करेंगे। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। नेक्स्ट बातें नेक्स्ट डे, इतनी बातें ध्यान रखिएगा, ठीक है। हाँ ठीक, थैंक यू।